दोस्तों, अगर आप भी MetaMask से तंग आ गए हो और आप खुद का account बंद करना चाहते हो तो आपको video एंड तक देखना चाहिए। सबसे पहली चीज़ आपको ये जाननी होगी कि आप ब्लॉकचेन पे जब भी account बनाते हो उसको कोई भी डिलीट नहीं कर सकता, आप खुद भी नहीं। पर अगर आप फिर भी इस account से छुटकारा पाना चाहते हो तो एक सिंपल सा तरीका है, आप ये सेटिंग वाले बटन पे प्रेस कर दो, नीचे चले जाओ और लॉक कर दो। और लॉक करने से पहले आपको एक चीज़ ध्यान देनी होगी कि इस account में कोई टोकन वगैरह है और आपके पास सीड फ्रेज या रिकवरी फ्रेज या फिर प्राइवेट की नहीं है उस account की, तो अगर आपके पास इस account में पैसे हैं और आपके पास उसका सीड फ्रेज या फिर प्राइवेट की भी नहीं है तो आप उस पैसे को भूल जाओ, अब वो आपको पैसे कभी नहीं मिलने वाले, किसी और को भी आपके पैसे वो नहीं मिलने वाले। मेन पॉइंट ही है ब्लॉकचेन का यही कि इम्यूटेबल है, या फिर मतलब आपने अगर एक बार account बना दिया तो आप कभी डिलीट नहीं कर सकते। आप बस उसको एक्सेस करना रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो, आप उसको एक्सेस नहीं करना है कभी, ऐसे कर सकते हो, पर उसको एक्चुअली डिलीट नहीं कर सकते ब्लैक ब्लॉकचेन से। आपको वो एड्रेस हमेशा, उसका पब्लिक एड्रेस हमेशा दिखेगा ही दिखेगा। फिर भी अगर आपको लॉक करना है account या फिर, तो ऐसे समय में बेटर आइडिया होता है कि आप सारे पैसे या फिर सारे फंड्स दूसरे account में ट्रांसफ़र कर दो और फिर इस account को लॉक कर दो, दूसरा account नया बना दो, उसको यूज़ करना चालू कर दो, या आप भूल जाओ कि ये आपका account कभी था। अगेन तो वो करने के लिए आपको बस ये सेटिंग वाले बटन पर क्लिक करना है, नीचे लॉक करना है और फिर यहाँ पे प्रेस करना है यस। इसके बाद आपको जाना है रीसेट वॉलेट पे, यहाँ पे कंटिन्यू करना है, डिलीट दबाना है और delete my wallet करना है। जिसके बाद आपका MetaMask रीसेट हो जाएगा और हम उसी स्क्रीन पे आ जाएंगे जहाँ पे हम सबसे पहले आए थे account क्रिएट करते वक्त। यहाँ पर आप नया account बनाना चाहते हो तो क्रिएट न्यू वॉलेट कर सकते हो, पुराना account दूसरा कोई इंपोर्ट करना चाहते हो तो import using secret recovery phrase कर सकते हो। दोनों पे आपको video चैनल पे मिल जाएंगे, अगर देखना चाहते हो तो देख सकते हो। इतना ही था इस video में, thank you.